सो गाइस बेसिकली अब जो हमारा वेब पेज का जो हमारा लॉजिक था, जो हमने देखा है, उससे करने से पहले यहाँ पे क्या कर लेते हैं, एक थोड़ा टेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे टोस्ट मैसेज कर लेते हैं कि जो हमारे बटन हो रहे हैं, क्लिक हो रहे हैं, राइट, वो क्लिक हो रहे हैं या नहीं। तो यहाँ पे सारे जो हमारे चार मेथड्स हैं उस पर क्या कर लेते हैं, टोस्ट मैसेज क्रिएट कर लेता हूँ मैं। एंड यहाँ पे देख लेते हैं गाइस कि ये कैसे वर्क कर रहा है। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या ऐड कर दूंगा, एक टोस्ट मैसेज ऐड कर दूंगा, toast dot make text and context में क्या दे देंगे, सिंपल दिस दे देंगे। सो थोड़ा सा इसका फॉन्ट बड़ा कर लेते हैं गाइस एंड इसमें कर लेते हैं open a map when clicked, okay. And basically फिर क्या दे देते हैं गाइस, टोस्ट का एक इसकी लेंथ दे देते हैं, लेंथ रख लेते हैं इसकी शॉर्ट एंड इसमें शो करवा देते हैं। यहाँ पे क्या हो गया, हमारा open click web page button का ओपन हो गया, पूरा टोस्ट क्रिएट हो गया। इसका भी टोस्ट क्रिएट कर लेते हैं guys, simple toast toast dot make text, context में दिस आ गया, टेक्स्ट दे दिया गाइस हमने simple open a map when this button is clicked, okay. And simple guys यहाँ पे टोस्ट की क्या दे दी है हमने, लेंथ दे दी अगेन, यहाँ पे शॉर्ट एंड यहाँ पे शो दे दिया, ओके। ये हो गया कौन सा हमारा एड्रेस बार का। अब किस पर आ गए, थर्ड मेथड पे आ जाते हैं, इसमें भी टोस्ट मैसेज दे देते हैं। क्योंकि गाइस ऐसा करते हैं थोड़ा स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, ओके, रश ना करके एक एक स्टेप देख लेते हैं, कोई इशू नहीं है। दो मिनट का ज़्यादा एक्सरसाइज यहाँ पे लंबी होगी नहीं हमारी ये। तो यहाँ पे बेसिकली क्या, share text when this is click, पाँच मिनट की एक्सरसाइज है गाइज, ये करके थोड़ा सा सारी चीज़ें, कोई बीच में चीज़ स्किप नहीं करना चाहता मैं। मैं ये चीज़ हम गाइज बहुत बार कर चुके हैं। टोस्ट मैसेज का तो होपफुली गाइज आप सबको आप सबको अब क्या होगा, रेड गया होगा ये कि बेसिकली टोस्ट मैसेज लगाते कैसे हैं, राइट, एंड बेसिकली यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं। तो होपफुली इसमें तो गाइज किसी को अब प्रॉब्लम आती ही नहीं होगी। एंड यहाँ पे मैसेज दे देते हैं, मैसेज दे देते हैं create your own intent, okay. And यहाँ पे टोस्ट की यहाँ पे भी दे देते हैं एक लेंथ, कितने टाइम तक हमें शो करवाना है, तो शॉर्ट शो करवाना है। एंड सिंपल गाइज यहाँ पे क्या कर दूंगा मैं, शो। अब इसे क्या करवा लेंगे, एक बार एमुलेटर में रन करा के देख लेंगे एंड देख लेंगे कि जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ तो बेसिकली हमारा ऑन क्लिक यहाँ पे वर्क कर रहा है या नहीं, राइट। तो यहाँ पे इसे रन करा के देख लेते हैं गाइस। तो यहाँ पे गाइस हमारा लॉन्च हो चुका है ये, ओके। एंड सिंपल मैं यहाँ पे क्या करके देख लेते हैं, क्लिक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे ओपन अ वेबसाइट पे क्लिक करते ही क्या है, open a map, open a location पे क्या, open a map and guys सबका हमारा टोस्ट मैसेज क्या कर रहा है, वर्क कर रहा है, ओके। तो बेसिकली गाइस ये तो हो गया हमारा टोस्ट मैसेज का। अब किस पे चलते हैं, हमारे मैप पे चलना है। तो ये वाला जो हमारा वेब पेज वाला मैप था, इसका जो टोस्ट मैसेज है आप क्या कर दूंगा गाइस, मैं इसे डिलीट कर दूंगा क्योंकि अब मुझे इसकी ज़रूरत है नहीं। एंड मुझे क्या चाहिए गाइस कि यहाँ पे एक मेथड हमारा, एक तो सबसे पहले दो चीज़ें होंगी गाइस इसमें। एक तो गाइस हमारा क्या होना होगा यहाँ पे कि जो यूआरएल, हमारा यूआरएल पास होगा, राइट, जो हमें यूआरएल में सर्च करवाना है, इंटेंट भेजना है, इम्प्लिसिट इंटेंट। और दूसरा क्या चाहिए मुझे, यहाँ पे एक मेथड चाहिए जो क्या हैंडल कर सके उस वाले यूआरएल को। तो गाइस ऐसा करते हैं, इसको अभी यहीं पे छोड़ देते हैं मेथड को, मेथड बना लेते हैं जो क्या करेगा, सर्च करेगा। जो हमने गाइस मैंने आपको डॉक्यूमेंटेशन में शो कराया था, राइट, तो वो वाला मेथड क्रिएट कर लेते हैं जो यूआरएल को हैंडल करेगा एंड हम यहाँ पे कॉल करवाएंगे। तो उसे डिफाइन हम नीचे करेंगे, कॉल हम यहाँ करवाएंगे। तो गाइस चलते हैं सबसे नीचे एंड बेसिकली मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, एक कमेंट ऐड कर देता हूँ कि यहाँ पे ये मेथड किस काम के लिए यूज कर रहे हैं हम, basically, um, open web page, okay, web page को ओपन करने के लिए यूज कर रहे हैं। तो जब ओपन करने के लिए यूज कर रहे हैं गाइस तो इसका नाम रख देते हैं ओपन वेब पेज, ओके। और जो हमारा यूआरएल होता है गाइस, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ ये अपने पुराने कोर्सेज में, जो हमारा यूआरएल क्या होता है, एक स्ट्रिंग टाइप होता है। तो यहाँ पे सिंपल क्या ले लिया मैंने, क्योंकि जब हमारे पास यूआरएल हम लेंगे तो होता है एज अ स्ट्रिंग टाइप ही लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सिंपल क्या पास कर दिया यूआरएल, एंड यहाँ पे आप क्या कर लेते हैं, मेथड का लॉजिक लिख लेते हैं गाइस। तो हमारा सबसे पहला जो हमने एग्जांपल देखा था उसमें सबसे पहला पार्ट क्या था कि हमने यूआरआई, यूआरएल को कन्वर्ट करा था किसमें, यूआरआई में, यूआरआई में पास करा था, राइट। तो यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, यूआरआई इंपोर्ट कर लेते हैं हम सिंपल। तो यहाँ पे क्या आ गया गाइस, हमारे पास यूआरआई आ गया है एंड यूआरआई में बेसिकली मैं यहाँ पे क्या ले लूंगा, वेब पेज, ओके। एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया मैंने इसका और इसे यूआरआई में पास कर दिया, यूआरआई डॉट पार्स, और क्या पास करना है हमें यहाँ पे यूआरएल। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा यूआरएल पास हो गया किसमें, यूआरआई में, और किसमें स्टोर हो गया गाइस, वेब पेज में। अब गाइस क्या था हमारा दूसरा स्टेप कौन सा था, मैंने वो बताया था आपको कि जब इंटेंट सेंड करेंगे तो हमें एक्शन परफॉर्म करना होगा उसमें। तो यहाँ पे क्या ऐड कर देते हैं, एक्शन, एक्शन सेट कर देते हैं। तो बेसिकली सबसे पहले क्या करूंगा मैं, इंटेंट सेट कर दूंगा। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, intent equals to new intent and basically guys यहाँ पे क्या करेंगे हम, इंटेंट दे देंगे, intent dot action view, okay. अब गाइस एक्शन व्यू जब हमने यहाँ पे दे दिया तो बेसिकली क्या वेब पेज शो कर रहा है, तो यहाँ पे मैं क्या दे दूंगा, वेब पेज। अब गाइस ये वेब पेज बेसिकली कौन सा है, वेरिएबल जो हमने यहाँ पे पैरामीटर जो लिया है इसके अंदर इंटेंट के अंदर दूसरा, तो वो कौन सा वेब पेज है जो हमने अब गाइस जो हमारा यूआरएल था जो पास कर दिया था किसमें, यूआरआई में। तो बेसिकली गाइस मैंने आपको क्या बताया था कि जो हमारा इंटेंट होता है वो किसमें लेता है, यूआरआई में लेता है। तो बेसिकली हम पहले यूआरआई में ले रहे हैं, किसमें स्टोर कर रहे हैं, इंटेंट में स्टोर कर रहे हैं ऑब्जेक्ट में। और अब बेसिकली जो हमारा थर्ड स्टेप है वो क्या है गाइस, हमारा स्टार्ट इंटेंट। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या कर सकता हूँ, स्टार्ट एक्टिविटी कर सकता हूँ एंड यहाँ पे क्या पास कर सकता हूँ, खाली सिंपली गाइस इंटेंट पास करता हूँ एंड ये बिल्कुल सही वर्क कर जाएगा। बट अभी यहाँ पे एक कमी ये है गाइस कि हो सकता है कुछ बहुत कम केसेस में कि हो सकता है कि किसी के फोन में जो हम इंटेंट भेज रहे हैं, क्योंकि गाइस जो एक्सप्लिसिट इंटेंट था उसमें हमारा ये वाला इशू नहीं था क्योंकि हम विद इन ऐप भेज रहे थे तो ऑलरेडी हमारी एक्टिविटी अगर उसे रिसीव नहीं कर रही थी तो कोई इशू नहीं है, राइट, हमारा ऐप क्रैश नहीं होता। लेकिन इस वाले उसमें क्या आएगा इसकी अगर हमने कोई इंटेंट, इम्प्लिसिट इंटेंट भेजा, राइट, और हमने उसे बस भेज दिया, हमने ये चेक नहीं करवाया कि वैसे उस चीज़ को हैंडल करने के लिए कोई और ऐप इंस्टॉल्ड भी है यूज़र के पास या नहीं, तो गाइस उस कंडीशन में जिसमें ऑलरेडी यूज़र के पास उसे हैंडल करने का तरीका है ही नहीं, राइट, तो क्या हो जाएगा, हमारा ऐप फेल हो जाएगा। तो यहाँ पे इसलिए क्या करवा लेते हैं, चेक करवा लेते हैं पहले कि यूजर के पास उस चीज को हैंडल करवा भी सकता है उस रिक्वेस्ट को जो हमने भेजी है इंटेंट के थ्रू या नहीं। तो यहाँ पे मैंने कमेंट ऐड कर दिया एंड यहाँ पे किसके थ्रू कर सकता हूँ मैं, इफ कंडीशन के थ्रू चेक कर सकता हूँ गाइस। तो यहाँ पे चेक करवा लेंगे intent dot resolve activity and यहाँ पे सिंपल मैं कर सकता हूँ get packet manager. Get packet manager को किसके आ, कर दें कि नल तो नहीं है वो। अब गाइस यहाँ पे जब हमने चेक कर लिया, बेसिकली यहाँ पे चेक क्या कर रहे हैं हम, हमने चेक कर गया कि जो हमारा जो इंटेंट भेजा है, राइट, जो एक्टिविटी पे जो हम भेज रहे हैं, तो बेसिकली ये इंटेंट चेक करता है गाइस किसके थ्रू, पैकेज मैनेजर के थ्रू, कि हमारा पैकेज मैनेजर वो तो नहीं है, एम्प्टी तो नहीं है। अगर नल है तो गाइस ये कंडीशन रन ही नहीं होगी एंड हमारी ये इंटेंट जाएगी नहीं। ओके, तो गाइस ये तो हो गया हमारा, ये जो हमारी इफ कंडीशन थी वो हमारी क्या हो गई, चेकआउट हो गई है। अब गाइज ये तो हो गया हमारा जो मेथड था, जो तीन स्टेप में हमें एग्जाम्पल देखा था, ये हो गया अब वो। अब किस पे चलते हैं, अपने जो हमारा ऑन क्लिक था उस पे चल लेते हैं। अब गाइज हमें सबसे पहली चीज क्या क्रिएट करनी है, एक यूआरएल क्रिएट करना है जो क्या हो, स्ट्रिंग की तरह स्टोर हो, राइट। तो यहाँ पे मैंने स्ट्रिंग दे दिया और यूआरएल एज स्ट्रिंग, राइट, क्योंकि हमारा ये किसकी तरह स्टोर है, यूआरएल एज अ स्ट्रिंग। और मैं यहाँ पे क्या कॉपी कर देता हूँ, एक गाइस यूआरएल कॉपी कर दिया, तो बेसिकली ये क्या करेगा, ओपन होगा सबसे पहले एंड इसके बाद क्या करेंगे गाइस, अब अगर आप सोचो तो बेसिकली अब कौन सा है गाइस, हमें मेथड कॉल करना है। जो हमने मेथड क्या करा था, वेब पेज के लिए लिखा था, तो हमारा कौन सा है, ओपन वेब पेज मेथड लिखा था हमने एंड इसमें हमें क्या पास करना है, स्ट्रिंग टाइप का यूआरएल पास करना है। तो ये क्या आ गया, हमारा यूआरएल आ गया। तो गाइस यहाँ पे जो हमारा पूरा लॉजिक था कि जैसे ही मैं क्लिक करूंगा सबसे पहले क्या जाएगा, यूआरएल पास होगा। यूआरएल किस में जाएगा, हमारे मेथड में जाएगा, ओपन वेब पेज में। ओपन वेब पेज में जाते ही गाइस क्या होगा, यूआरएल पास हो जाएगा किस में, यूआरआई में। वो किस में जाएगा, इंटेंट में। इंटेंट में ऑलरेडी हमारी क्या है, एक्शन एक्शन व्यू हमारा इंटेंट के साथ लगा हुआ है। तो बेसिकली ये क्या काम करता है गाइस, वेब पेज को शो करवाता है। एंड जब वेब पेज को शो करवाता है गाइस, फिर हमने क्या करा यहाँ पे इंटेंट चेक करवा लिया कि इंटेंट एम्प्टी तो नहीं है हमारा, वो एक्टिविटी रिसीव करने के लिए। अब गाइस इस जगह इस उसमें आप थोड़ा सा कंफ्यूज मत होना, क्योंकि गाइस जब हम इंटेंट भेज रहे हैं ऑब्वियसली जो हमारा सेंडर है वो एम्प्टी इंटेंट नहीं भेज रहा है, क्योंकि हम तो भेज ही रहे हैं। जब इम्प्लिसिट इंटेंट आपकी जा रही है तो ऑब्वियसली जो सेंडर रिक्वेस्ट है वो एम्प्टी नहीं है। हम यहाँ पे ये चेक करवा रहे हैं, यहाँ पे चेक ये समझना बहुत ज़रूरी है गाइस क्या चेक करवा रहे हैं हम यहाँ पे। बेसिकली हम ये चेक करवा रहे हैं कि जो हमारा एप्लीकेशन, जो दूसरा एप्लीकेशन होगा जो इसे रिसीव करेगा रिक्वेस्ट को, वो इस कैपेबल, ऐसा कोई एप्लीकेशन है। अब गाइस अगर कोई पीडीएफ फाइल होती है तो आपके फ़ोन में तब तक कोई पीडीएफ फाइल ओपन नहीं होगी जब तक कोई पीडीएफ रीडर आपके उसमें फ़ोन में इंस्टॉल ना हो, राइट। तो बेसिकली गाइस ये सेम ही चीज़ है, ये क्या चेक करवा रहा है कि कोई ब्राउजर है या नहीं जो इस चीज़ को हैंडल कर सके, इस टाइप की इंटेंट को। और बेसिकली ये हमें पता कैसे चला गाइस, एक्शन व्यू से, क्योंकि इंटेंट को ये पता चल गया कि किस टाइप की है, वेब यूआरएल टाइप वाली है। तो बेसिकली ये तो हो गया हमारा पूरा कॉन्सेप्ट। अब क्या करा के देख लेते हैं, एक बार रन करा के देख लेते हैं एंड ये कैसे वर्क कर रहा है।